हेलो दोस्तों, हम बात करने वाले हैं भारतीय बैडमिंटन टीम के मुख्य कोच हैं Pullela Gopichand और ये रहे Pullela Gopichand. तो इनको लेकर के आज हम बात करेंगे क्योंकि इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है और ये इस सम्मान से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कोच हैं। ये हैं Pullela Gopichand. यदि हम बात करें कि इस सम्मान को किसने दिया है तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी द्वारा इनको coaches lifetime achievement award दो हज़ार उन्नीस से सम्मानित किया जा चुका है। अब क्यों इनको यह सम्मान दिया गया है, आई ओ सी यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी क्या है, इन सभी बातों को जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। यहाँ बात करेंगे हम कि Pullela Gopichand को coach lifetime achievement award से सम्मानित क्यों किया गया है। तो भारत में बैडमिंटन के विकास, खिलाड़ियों को सहयोग देने और ओलंपिक मूवमेंट में उनके योगदान के लिए इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दो हज़ार उन्नीस से सम्मानित किया गया है। इनको लेकर के एक इम्पोर्टेंट बात की जाए तो दो हज़ार आठ में गोपीचंद बैडमिंटन अकादमी शुरू की थी, जहां पर साइना नेहवाल, पी वी सिंधु जैसे दिग्गज प्लेयर प्रशिक्षित हुए थे और इनको अर्जुन पुरस्कार, राजीव गांधी खेल रत्न, पद्मश्री, द्रोणाचार्य पुरस्कार और पद्म भूषण पुरस्कार से इनको सम्मानित किया जा चुका है। अब बात करेंगे हम आई ओ सी को लेकर के। आई ओ सी यानी कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी यानी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति एक अंतर्राष्ट्रीय समिति है। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लुसाने में है। इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं थॉमस बाख। इसके महानिदेशक हैं यानी कि डी जी हैं यानी कि डायरेक्टर जनरल हैं क्रिस्टोफ डे कीपर। इसकी स्थापना किया गया था तेईस जून उन्नीस सौ चौरानवे को। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।